दोस्तों, आज के समय के अंदर कई मामलों के अंदर ये देखने को मिला है कि पत्नी शादी तो कर लेती है, पर शादी करने के बाद में है जो अपने पति के साथ में नहीं रहती है, पति से अलग रहती है। कई पत्नियां तो है जो अपने मायके में जाकर बैठ जाती है और वहां से है जो पति के ऊपर मेंटेनेंस का केस करती है, जिसके अंदर है जो पति से मेंटेनेंस की डिमांड करती है। पर आज के वीडियो के अंदर मैं ऐसे पतियों को जिनका भी ऐसा मामला है, उनकी पत्नी अगर इस तरीके से उनसे अलग रह रही है या फिर है जो अपने मायके में जाकर बैठ गई है और वहां से है जो पति के ऊपर मेंटेनेंस का केस कर रही है, मेंटेनेंस की डिमांड कर रही है, तो ऐसी पत्नियों को है जो पति मेंटेनेंस देने से बच सकते हैं। नियम बहुत ही महत्वपूर्ण है। इस नियम की सहायता से है जो पति को पूरी हेल्प मिलेगी, यानी कि बिना वजह है जो पति का पैसा बर्बाद नहीं होगा। ऐसी पत्नी को है जो कोई भी मेंटेनेंस देने की है जो जरूरत नहीं पड़ेगी। और यहाँ पे पत्नी के लिए भी है जो मुश्किल हो जाएगा। इस नियम के आधार पे है जो पत्नी मेंटेनेंस नहीं ले सकेगी अगर इस तरीके से है जो पति से अलग रह रही है तो। तो ये नियम क्या है, इसकी पूरी जानकारी इस वीडियो के अंदर बताऊंगा। वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है, आपको अंत तक वीडियो को देखना है, तभी है जो पूरी जानकारी समझ में आएगी, क्योंकि आधे अधूरे वीडियो से कोई भी जानकारी समझ में नहीं आती है। और दोस्तों, अभी तक अगर आप अपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करे हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को अवश्य दबा दीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो वेलकम दोस्तों, मैं हूं आपका अपना Advocate Jitendra और आज यहाँ पे मैं क्लियर कर देता हूं कि अगर पत्नी को कोई आवश्यक कार्य हो जाता है या फिर कोई फंक्शन है, कोई प्रोग्राम है, उसको अगर कहीं पे आना जाना पड़ रहा है, अपने मायके के अंदर आना जाना पड़ रहा है, तो वो है जो जा भी सकती है, आ भी सकती है, उसके ऊपर है जो ऐसी कोई भी रोक टोक है जो नहीं चलती है। यहाँ पे है जो पत्नी आवश्यक कार्य से अगर जा रही है, मायके के अंदर रुक भी रही है कुछ टाइम के लिए या फिर और कहीं पे है जो रुक रही है, तो ये है जो कोई भी गलत नहीं है, ये है जो सही है। इस तरीके से है जो सिस्टम चलता है। पर ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि पत्नी केवल शादी करती है और शादी के बाद में है जो अपने पति के साथ में रहना ही पसंद नहीं करती है, पति से है जो पूर्ण रूपेण वो है जो अलग हो जाती है, या तो अपने मायके में जाके बैठ जाती है, फिर और कहीं पे जाके बैठ जाती है और वहां से फिर है जो पति के ऊपर मेंटेनेंस का केस करती है, जिसके अंदर है जो पति से मेंटेनेंस की डिमांड करती है। होता ये है बहुत से मामलों के अंदर इस तरीके से है जो पत्नियां केवल अपना अधिकार लेने के लिए है जो नाम मात्र की शादियां करती है, फिर वो इसी तरीके से है जो पति के ऊपर मेंटेनेंस का केस करती है या फिर अन्य केस करती है जिसके अंदर है जो फायदा भी उठा लेती है। पर यहाँ पे है जो आज पति परेशान नहीं होंगे, इस वीडियो के माध्यम से जो जानकारी मिलेगी इससे है जो पूरा सॉल्यूशन है जो पति को दिखाई देगा कि यहाँ पे अब ऐसे पति को है जो ऐसी पत्नी को कोई भी मेंटेनेंस देने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी जो बिना किसी कारण के पति से अलग रह रही है या फिर वो है जो मायके के अंदर जाकर बैठ गई है। तो यहाँ पे नियम ये है कि जैसे पत्नी 125 CrPC मेंटेनेंस का केस करती है तो ये खुद 125 का जो सब क्लोज 4 है वो ये कहता है कि पत्नी अगर बिना किसी कारण के पति से अलग रह रही है तो वो पत्नी है जो पति से मेंटेनेंस बिल्कुल भी नहीं ले सकती है। बस पति को क्या करना होगा, उस 125 CrPC मेंटेनेंस के केस के अंदर है जो 125 चार CrPC का है जो हवाला देना पड़ेगा कि इस कानून के अंदर है जो ये कहा गया है कि पत्नी है जो बिना कारण के है जो मेरे से मेंटेनेंस नहीं ले सकती है। बस पति को इतना सा काम करना होगा कि उस मेंटेनेंस केस के अंदर है जो बिना कारण है जो साबित करना होगा कि पत्नी है जो बिना कारण के अलग रह रही है। बस पति अगर इस बात को साबित कर देते हैं तो इस कानून के मुताबिक है जो उस पत्नी का बिल्कुल भी मेंटेनेंस नहीं बनेगा, एक रुपया भी है जो मेंटेनेंस का नहीं बनेगा। तो ये जानकारी यहाँ पे समझ में आ गई होगी। इसी तरीके से है जो हर एक मेंटेनेंस केस के अंदर है जो नियम है कि पत्नी है जो बिना कारण के मेंटेनेंस नहीं ले सकती है। वीडियो को आपको जरूर लाइक करना है और शेयर भी करना है जो और लोगों तक भी जानकारी पहुंच सके, वो भी है जो फायदा उठा सके। तो वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।